हेलो एवरीवन, वेलकम बैक वारत फैर्शन आज की वीडियो में हम बताने वाले आपको अनारकली ड्रस की कटिंग और स्टेचिंग इसे कैसे रेडी कर सकते हैं तो हमने यहाँ पर अनारकली का फैब्रिक लेया है आठ मीटर ट्रस में डिजाइन करने के लिए हमने यहाँ पर लेस लिया है तो यह हमारी कुछ इस्ताह की लेस है दो तरह की हमने लेस से लिए हैं दूनों लेसों को हम यहाँ पर अलग-अलग तरीके से डिजाइन करेंगे तो आप पूरा वीडियो को देखीगा और इसकिप मत करिएगा पैटर्न पे पहले कटिंग करेंगे फिर बात में उसे फैब्रिक पे कटिंग करेंगे टॉप की लेंगे 14 इंच शोल्डर हम यहां लेंगे 5.5 इंच डीप नेक है हमारा तो शोल्डर इसलिए हम 5.5 इंच ले रहे हैं और आर्मोल्स लेंगे 6 इंच चेस्ट हमारा है 34 उसका 1 फॉर्ट लेंगे 8.5 इंच अब इन लाइन को ड्रॉ कर लेंगे आर्मोल्स के लिए यहां पर 1 इंच पर माक करेंगे और उसकी राउंडिंग देंगे वेस्ट है हमारा 30 तो 30 का हम यहां पर 1 फॉर्ट लेंगे 7.5 इंच 1 इंच का मार्जन अट करेंगे और इस ताह से शेव दे देंगे अब इस पार्ट की कटिंग कर लेंगे पैटन में हमने यहां पर बैक पार्ट कटिंग कर लिया आप फैब्रिक पे कटिंग करेंगे तो यहां पर मार्जन हमने अट नहीं किया है पैटन में तो फैब्रिक में हम यहां पर मार्जन अट करेंगे और फिर उसके बाद बाकी सिंग कटिंग कर लेंगे side से margin को add करना है वस यह हमारा back part cutting हो गया अब front cutting करेंगे वही pattern लिया है back part cutting करने के बाद इसी pattern पे हम अपने front part की marking करेंगे front neck की broadness लेंगे 3 inch और deepness लेंगे 6.5 inch so it's hard neck के हम यहाँ पर cutting करेंगे तो यहाँ से हमें 4 inch लेना उपर की side से और फिर इसके बाद हमें इस तहाँ से V-part कर देना है तो ये neck हमारा draw हो जाएगा उपर फिर शोल्डर से हम 12.5 इंच लेंगे और यहां से इस तहाँ से mark करेंगे और bun side से हम यहां पर 6 इंच लेंगे 6 इंच पर mark करेंगे अब ये जो neck है हमारा जहां से straight आ रहा है वहां से round करेंगे और इस तहाँ से पूरा ये वाला पार्ट इस वाली line से मिला देंगे और ये अंदर वाले पार्ट की cutting कर लेंगे इस तहाँ से ये पार्ट हमारा cutting हो गया अब यह नेक वाले पार्ट को भी इस ताह से कटिंग कर देंगे तो पैटन हमारा यहां पर कटिंग हो गया है अब फैब्रिक पे हम इसी तरह से कटिंग कर लेंगे अपने पैटन को रखकर यह इस ताह से हमारा पूरा पैटन कटिंग होकर आएगा यहां पर अपने पैटन को रखना है और यहां मार्जन को एट करते हुए पैटन को कटिंग करेंगे यहां पर इस ताहर से half inch का margain add करेंगे जब हम दोनों पाट को आपस में join करेंगे तो हम मारजन के जरूरत पड़ेगी तो यहां पर margain add करना है वगाला पाट कटिंग करने के बाद इस वाले पाट को कटिंग करेंगे पहले जोहां पर हमारा यह pattern आ रहा हूँ उस पर mark करेंगे फिर half inch का margin add करते हुए पुरे पार्ट के cutting कर लेंगे दोनों पार्ट को इस तरह से रखेंगे ये देखे हमारा कुछ इस तरह से लुक आएगा ये हमने lining वाला पार्ट cutting किया है अब fabric वाला cutting करके इस तरह से हमने lining और fabric दोनों पार्ट को आपस में joint कर लिया है अब ये जो हमारा weave वाला पार्ट है यहाँ पर हम अब lace को लगाएंगे इस वाले पार्ट में हम अपनी पतली वाले lace लगा रहे हैं और देखे इस तरह से इस वाले पार्ट में हम अपने pad लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं नहीं तो आप इस पार्ट को skip कर सकते हैं बस खाले आपको lining वाले पार्ट को join करना है अब हम अपने दूस्ते वाले पार्ट को लेंगे उसमें भी हमने lining और आपर वाले पार्ट को join कर लिया है और बाकी पार्ट में हम यहाँ पर sly लगाएंगे, आपको अच्छे से करना एक्स्टा नहीं रखेगा नहीं, तो आपका साइज जो है, वो कम जादा हो जाएगा, अब सारे पार्ट में हम यहाँ पर पिन लगा लिया है, अब इस पार्ट में sly लगा लेंगे, अब इस लेस गांस आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगोके तो प्लीज मेरी वीडियो लाइक करिएगा, और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी پ्रेस करेगा तक इसी ताएख की वीडियो की नाटि sih के आपको मिल जाएll limp देख सकें एक इस तहां से हमारे यह पूरे पाठ में लेस लगे और फ्रंट पार्ट हमारा राइडि हो गया है बहुत ही प्यार लुक आया है इसका अब फ्रेंट पार्ट पार्ट करने के बाद बैक पार्ट को रेड़ि करते हैं बैक पार्ट का नेक की डीपनेस हम लेंगे 10 इंच और यहां से हमें 2 इंच लेना है बैक नेक में हम 3 लीफ के डिजाइन रेड़ी करेंगे तो इस वाले पार्ट को हलका सा पहले राउंड करेंगे और यहां से हमें पूरा उपर की साइड को लेके जाना है बेक नेक हमें उपर की साइट से राउंड रखना है three inch पर और इसकी जो brutídness होगी भूबी थी इंच लेंगे इसको पहले राउंड शेप दे लेंगे अब इस यह वाला पार्ट जब राउंड शेप दे देंगे इसको कटिंग कर लेंगे अब इसकेल की मदद से इसमें शेप देंगे पहली लीफ हमारी यहाँ पर हमने रेडि कर लिए इस पार्ट की कटिंग कर लेंगे यहाँ पर देखे कुछ इस तासा इसका लुक आया है अब यहाँ पर हम टू लीफ और एड करेंगे तो वो कैसे कटिंग करना है यहाँ से हम 1.5 इंच पर मार्ज एड करेंगे एक मार्ग करेंगे और यहाँ से हम एक मार्ग और करेंगे टू इंच की दूरी पर यहाँ से हमें 4 इंच लेना है इस साईटसे हम थ्री इंच लेंगे अब इस पार्ट को ही हमhanded करेंगें 이게 पहले से मर्किंग कर लेगे दोनों पार्ट को अब इसी को हम राउंध दे दे देंगे दोनों को आपास में मिलाती हुए यहां पर हमने दिखे दोनों लीफ कटिंग कर ली है और इस ताह से हमारा नेक कटिंग हो गया है जो हमने नेक कटिंग किया है वो लाइनिंग वाले पार्ट पर कटिंग किया है अब अपर पार्ट और लाइनिंग वाले पार्ट को दोनों को आपस में मिलाते हुए इस ताह से रखना है और पर हमने पिन की मदद से दूनों पार्ट को अटाच कर लिया है अब यहीं पर हम यहां पर सलाई लगाएंगे जिस तहार से हमारा कटिंग हुया है जिस शेप में उसी शेप में हमें अपनी सलाई को लगाना है अब यह पूरे अंदर वाले पार्ट को कटिंग कर देंगे जो हमारा आपर पार्ट का फैबरिक कर इस तरह आ रहा है इदे के इस तहाँ से फोल्डर कर हमारा नैका जाएगा अब लीफ के साइड में हमें यहाँ पर लेस को लगाना है इस तहाँ से पूरे पार्ट में हम लेस को लगाएंगे यहाँ पर सलाई लगा लेंगे लेस के उपर देखे इस तहाँ से हमने पूरे पार्ट में लेस को लगा लिया है सलाई की मदद से अटैच कर लिया है अब यहाँ पर हम पतली वाली रेस लेंगे और उसका जो round shape हमने cutting किया था उसी तरह से हम इस वाली सारी लीफ को joint करते हुए round shape देंगे लेस से हमें यह वाले पार्ट का round shape देना है देखे इस तहाँ से हमारा यह neck ready हो गया है अब front और back वाले पार्ट को आपस में join करते हुए ready कर लेंगे अब यह वाला जो fabric है हमारा इस पर हम अपनी कलियों को cutting करेंगे तो पूरा fabric हमने open करके रख लिया है और यहाँ पर हमने paper पर कली cutting करी है उसकी length हम आपको बता देते हैं यहाँ पर हमने 36 इंच कली की length ली है और नीचे की side से हमने यहाँ पर 16 इंच इसकी विर्दली है नीचे की side से और उपर की side से हमारे waist जो होगा वो हमने 2.5 इंच का लिया है अब इसी shape में हम यहाँ पर अपनी कली को cutting करेंगे कली का जो shape है हमारा उसी के पास में हमें यहाँ पर marking करना है फैब्रेक के उपर इदेगे इस ताह से हमारी कली का shape आ रहा है अब दूसरी कली हम कुछ इस तरह से रखेंगे दूसरी side से रखेंगे तो जो भी फैब्रेक होग हमारा waist नहीं होगा और सारी कलिया इस ताह से cutting हो जाएंगी तोटल हमने यहाँ पर 24 कलियां cutting करी है तो जैसे मैंने कलियों को cutting करते दिखाया है सेम आपको इस ताह से कलियों को cutting करना है फिर कुछ इस ताह से joint करना है जो कम वाला पार्ट है हमारी कलिया का वो waste में रहेगा और कुछ इस तहाँ से ये हमारी कलियां जॉइंट हो जाएंगी यहाँ पर हमने आपको जॉइंट करते नहीं दिखा है क्योंकि बहुत टाइम वेस्ट होता तो साथ में हमने सिर्फ जॉइंट करके ये आपको दिखाया है आपको इस तहाँ से अपने सारी कलियों को स्लाई लगा कर जॉइंट कर लेना है सारी कलियों को जॉइंट करने के बाद हमारा जो इसका फ्लेर है ये टैन इंच का फ्लेर आ रहा है इस तहाँ से सारी कलियां जॉइंट हो जाएंगी और लेस भी हमारी दो तरह की लेसे हैं तो दोनों को अलग-अलग तरह से हम यहाँ पर लगाना है तो उपर की साइड से पहले सेंटर को हम देखेंगे और अपनी एक लेस को लगा लेंगे आप अपने अगारिंग जैसे भी आपको अच्छी लगे वो आप इसमें लगा सकते हैं यहाँ पर हमने एक लेस को लगा ली पहले एक लेस को हम यहाँ पर स्लाइस से जॉइंट कर लेंगे फिर यहाँ पर हमने एक कली को छोड़ा है फिर दूसरी लेस को लगाया है इसी तरह से हम इस साइड में भी एक कली को छोड़ेंगे और फिर लेस को लगाएंगे जैसे मैंने आपको बताया है आप इसी तरह से पूरे पार्ट में लेस को लगाएंगे यह देखिए हमने पूरे पार्ट में लेस को लगा लिया है यहाँ पर कलियों के हमने two parts ready करें है front and back तो दोनों part को हमने अलग-अलग ready किया है फिर हम दोनों part को आपस में joint करेंगे और फिर अपने top वाले part में इसको लगाएंगे तो दोनों part को इस ताह से आप पहले रखना है और मिला कर side से slide लगा लेनी है देखे इस ताह से एक part हमारा है और दोनों part को जब हम आपस में रखेंगे और इस side से slide लगा लेंगे और top वाले part में joint कर देंगे देखे इस ताह से हमारी dress ready हो गई है बहुत ही प्यारी लग रही है आप लोगों को कैसे लगी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को like करिएगा और मेरे चैनल को वे subscribe करके जाएगा तकि इस इदाह की वीडियो को आप लोगों को देखने को मिल सके और आप लोग कुछ नया सीख सके हमारे साथ में आप ए दूर के लगीडियो!! झाल